जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है फिलिप्पियों की पत्री, उसका पहला अध्याय और उसका बारहवां और तेरहवां वचन। वचन कहता है, अब ए भाइयों, मैं तुम्हें यह बता देना चाहता हूं कि जो कुछ मुझ पर बीता है उससे सुसमाचार की उन्नति ही हुई है। यहां तक कि कैसर के अंगरक्षकों एवं अन्य सब लोगों में यह बात प्रकट हो गई है कि मैं मसीह के लिए कैद में हूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। तेरा वचन और तेरा सुसमाचार हमें वो सामर्थ्य देता है जो जो सुख और शांति हमारे जीवन में लेकर आता है। हालेलुया। यह वचन क्या कहता है? इस वचन के द्वारा हमें पता लगता है कि पौलुस उस रोमियो की कैदों में था और उस कैद में रहते हुए वो आनंद को महसूस कर रहा था। क्यों आनंद को महसूस कर रहा था? क्योंकि वो सुसमाचार के लिए कैद में था। सुसमाचार क्या है? सुसमाचार किसने हमें दिया? सुसमाचार परमेश्वर की ओर से आया है। सुसमाचार यीशु मसीह की ओर से आया है। और सुसमाचार में ही जीवन है, सुसमाचार में ही आज़ादी है, सुसमाचार में ही सामर्थ है और सुसमाचार में ही ज्योति और ज्ञान है। इसलिए सुसमाचार सबसे बड़ा एक वो काम दिया है परमेश्वर ने हमें यीशु मसीह के द्वारा कि हमें इस जीवन में करना है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, अगर आप चुने गए हैं, अगर आपको लगता है, अगर आपको विश्वास है, अगर आप मानते हैं कि परमेश्वर ने आपको चुना है, तो सिर्फ इसलिए चुना है कि सुसमाचार आप दुनिया तक पहुंचाएं। वो शुभ समाचार जिसको आप देने वाले हैं वो नर्क के रास्ते में जा रहा था, लेकिन परमेश्वर का आशीष, परमेश्वर का वचन जैसे ही आपने उस भाई, उस आत्मा को दिया, वो स्वर्ग के रास्ते में जाने लगा। तो ये सुसमाचार परमेश्वर ने हमें दिया है और हमारे द्वारा वो चाहता है कि संसार तक पहुंचे। इसलिए दोस्तों, आप कहीं भी काम करते हो, आप कहीं ऑफिस में काम करते हो, बहुत बड़ी नौकरी आपके पास हो, बहुत बड़ा पैसा आपके पास हो, लेकिन आपको चुना इसीलिए गया है ताकि आप सुसमाचार में सहयोग दें। अगर आपका जीवन सुसमाचार में सहयोग नहीं दे रहा है तो ये समस्या है। अगर आपका जीवन सुसमाचार में सहयोग नहीं दे रहा है, अगर आपके रिश्ते सुसमाचार में सहयोग नहीं दे रहे हैं मेरे भाई मेरी बहन, तो ये चिंता का विषय है। क्योंकि परमेश्वर ने आपको इसलिए चुना है, परमेश्वर ने आपको अपना मंदिर इसीलिए बनाया है ताकि आप सुसमाचार दें, ताकि आप सुसमाचार में सहयोग दें। क्योंकि पहला कुरिन्थियों ६:१९ कहता है कि आप परमेश्वर के मंदिर हैं, आपका शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है, लेकिन आप अपने नहीं हैं। हमें अपने लिए नहीं जीना है, हमें अपने सुख के लिए नहीं जीना है, हमें परमेश्वर के लिए जीना है। और परमेश्वर की आज्ञा है कि हम दुनिया तक, दुनिया के छोर तक जाएं और सुसमाचार सुनाएं, बताएं कि परमेश्वर की योजना क्या है, बताएं कि यीशु मसीह के आने का उद्देश्य क्या है, बताएं कि यीशु मसीह मरकर जिंदा क्यों हुआ, और बताएं कि यीशु मसीह दोबारा आने वाला है। हालेलुया।
देखिए दोस्तों, थोमा जो कि बहक गया था, थोमा जिसमें अविश्वास आया था, थोमा जो कि यीशु मसीह के संग चलता था, उसने सारे चमत्कारों को, सारे सामर्थ्य को यीशु मसीह के संग रहते हुए देखा, लेकिन फिर भी अविश्वास किया, फिर भी अविश्वास किया। लेकिन यूहन्ना 20 में हम देखते हैं कि किस तरीके से यीशु मसीह उसके पास गए। यीशु मसीह ने बताया उस सुसमाचार का रहस्य। यीशु मसीह ने बताया कि उस सुसमाचार में जो वाचा है, वो वाचा ये कहती है कि यीशु मसीह के हाथों में वो छेद, यीशु मसीह के हाथों में, उसके पसलियों में वो जो छेद हैं, वो निशान है, वो सुसमाचार की वाचा है। उस वाचा को पहचानना, उस वाचा के रहस्य को जानना, उस वाचा को समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और जैसे ही थोमा उस वाचा को समझा, थोमा यीशु मसीह के प्यार को समझा, यीशु मसीह की योजना को समझा, यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम को समझा, उसी पल थोमा ने सबसे पहले उसे परमेश्वर के रूप दिया, सबसे पहले परमेश्वर का रूप दिया। और वही थोमा हमारे हिंदुस्तान में आया, केरला की धरती पर आया। और आप जानते हैं कि किस तरीके से हिंदुस्तान में सुसमाचार फैलाया गया, किसके द्वारा? उस थोमा के द्वारा जिसने वाचा को माना। मेरे भाई, मेरी बहन, आज भी परमेश्वर थोमा को ढूंढता है, आज भी परमेश्वर किसी मरियम को ढूंढता है, आज भी परमेश्वर किसी पौलुस को ढूंढता है कि जो सुसमाचार सुनाते हुए आनंद महसूस करे। हमें सुसमाचार सुनाते हुए आनंद की अनुभूति, आनंद का एहसास होना चाहिए। चाहे हम कठिनाई में हों, चाहे हम विविधता में हों, चाहे हम मुश्किल में हों, चाहे हमारे पास पैसा हो या ना हो, चाहे हमारे पास नौकरी हो या ना हो, चाहे हमारे पास रिश्ते हो या ना हो, लेकिन हमारा काम हमें सुसमाचार में आगे बढ़ना है। अगर हमारे जीवन से सुसमाचार नहीं फैलाया जाता तो ये चिंता का विषय है मेरी बहन, मेरे भाई। सुसमाचार हमारे जीवन का पहला ध्येय होना चाहिए, सुसमाचार हमारे जीवन का पहली मंजिल होना चाहिए। सुसमाचार सुनाना परमेश्वर की पहली आज्ञा है, इसलिए उस आज्ञा पे चलना हमारा धर्म है। इसलिए उस आज्ञा को मानना हमारे लिए पहला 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 ध्येय है। हालेलुया। इसलिए दोस्तों, आइए हम प्रार्थना करते हैं और वचन बांधते हैं और वाचा बांधते हैं कि हमारे जीवन से सुसमाचार सुनाया जाएगा। जहां हम रहते हैं वहां से वहां के पास-पास के लोगों को सुसमाचार सुनाया जाएगा। जहां हम काम करते हैं वहां पर सुसमाचार सुनाया जाएगा। हम सुसमाचार के लिए समर्पित हैं। हमारे जीवन से सुसमाचार, हमारे रहने से सुसमाचार, हमारे बोलने से सुसमाचार, हमारे काम करने से सुसमाचार की उपस्थिति होनी चाहिए। पता लगना चाहिए लोगों को कि हम मसीह हैं और हम में जीवन है और हम में सुसमाचार है और हम इसीलिए चुने गए हैं। हम उस पैसे के लिए, हम, हम उस, उस आराम के लिए नहीं चुने गए हैं जो परमेश्वर से हम मांगते हैं। नहीं, हमें वो आराम चाहिए जो हमारे जीवन में सुख हो, हमारे जीवन में सामर्थ कैसे आएगा? ताकि हम सुसमाचार के जरिए अपने जीवन को निभाएं। इसलिए आइए दोस्तों, हम अहद करते हैं, हम वाचा बांधते हैं, हम परमेश्वर के चरणों में जाते हैं, घुटने टेकते हैं और कहते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन से सुसमाचार सुनाया जाए। चाहे हम कितने भी बूढ़े क्यों ना हो जाएं, अगर आप बूढ़े हैं तो भी आप सुसमाचार सुना सकते हैं। हालेलुया।
आप चाहे जवान हैं, आप चाहे बच्चे हैं, आप किसी भी स्थिति में हैं, आप औरत हैं, आप किसी भी स्थिति में हैं, आप ये देखिए कि आपके जीवन से सुसमाचार सुनाया जाए तो ही आपका जीवन सिद्ध है, तो ही आप परमेश्वर के बच्चे हैं, तो ही आप परमेश्वर की औलाद हैं, तो ही आप चुने गए हैं। हालेलुया। धन्यवाद देते हैं। हे पिता परमेश्वर, धन्यवाद, आपकी कृपा दृष्टि हम पर है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं और सामर्थ्य की शक्ति मांगता हूं। उन कट-, उन कठिनाइयों से उन्हें बचाता हूं जिन कठिनाइयों में वो हैं, ताकि वहां से निकलें और सुसमाचार सुनाएं। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, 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 आमीन।